तो दोस्तों, मेरी अभी एक ऑडियंस ने मेरे किसी वीडियो में कमेंट किया कि सर बताएं कि राइट टाइम video upload करने का कौन सा होता है, किस समय हमें वीडियो पब्लिश करना चाहिए। तो सबसे ज़्यादा जो नए यूट्यूबर गलती करते हैं वो यही गलती करते हैं कि जैसे ही वीडियो बना उसके बाद सीधे लग गए उसको एडिट करने में, एडिट करने के बाद उसको अपने YouTube पर अपलोड कर दिया और अपलोड करने के बाद जैसे ही थंबनेल बना तुरंत के तुरंत कर देते हैं public. तो ये public तुरंत के तुरंत जो कर देते हैं ये है सबसे बड़ी गलती, क्योंकि किसी भी वीडियो को public तुरंत नहीं करना चाहिए। सबसे पहले आपने जब वीडियो बनाया, मैं तो कहता हूँ वीडियो बनाने से पहले उसका थंबनेल सोचिए, थंबनेल बना के रख लीजिए अपने मोबाइल के अंदर। उसके बाद आप बनाना स्टार्ट करिए वीडियो, और जब आप वीडियो पूरा बना लें तो उसका प्रॉपर करिए एसईओ। एसईओ कैसे करना है इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, तो उसका आपको आई बटन जो ऊपर दिख रहा है आपको इसे क्लिक कर देना, आपको पता चल जाएगा उस मतलब एसईओ प्रॉपर कैसे करते हैं और अपलोड करने का प्रॉपर तरीका क्या है। इसके बाद जब आपने प्रॉपर एसईओ कर लिया, उसमें टाइटल लगा लिया, डिस्क्रिप्शन पूरा भर दिया प्रॉपरली, उसमें टैग भी लगा दिए। टैग के लिए आप मतलब ट्यूब बडी का एक्सटेंशन या विड I Q app को भी यूज़ कर सकते हो। तो जब आपने ये सारे काम कर लिए उसके बाद बारी आती है पब्लिश करने की। अब जब पब्लिश करने की बारी आती है तो आपको मैं एक बड़ी काम की चीज़ बताऊं जो कि ज़्यादातर यूट्यूबर ये गलती करते हैं जो भी नए हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता कि हम कब public करें। कभी सुबह कर दिया, कभी शाम को कर दिया, कभी रात को कर दिया, कभी दोपहर में कर दिया। अब है क्या, जो हमारी ऑडियंस होती है वो जब किसी को सब्सक्राइब करती है, उसके रेगुलर वीडियोस वॉच करने लगती है, तो वो जो है नए वीडियो का वेट करती है। उसके दिमाग में एक माइंड सेट हो जाता है कि इनका वीडियो शाम को चार बजे आता है तो चार बजे ही आएगा। तो जब ऑडियंस वेट करने लगती है और आपका वीडियो उस समय नहीं आता, अब ऑडियंस सोने जा रही, रात को नौ बजे आ गया, कभी आपने सुबह पाँच बजे पब्लिश कर दिया, कभी आपने दोपहर को कर दिया, तो उसका दिमाग हो जाता है बिल्कुल मतलब चक्कर खा जाता है कि मैं कब देखूं, कब इसका वेट करूं, पता ही नहीं चलता कब वीडियो आ गया। और क्या होता है, जो वीडियो जब हम public करते हैं तो public होने के बाद जो स्टार्टिंग के तीन चार घंटे होते हैं वो बड़े क्रूशियल होते हैं। अगर उसमें आपका वीडियो तेज़ी से ऊपर बढ़ गया ना तो समझ लो आपके व्यूज़ अच्छे आएंगे और वीडियो वायरल होने की संभावना उतनी ज़्यादा है। अब बहुत से वीडियो ऐसे होते हैं जो स्टार्टिंग में थोड़े कम चलते हैं, लेकिन जैसे जैसे टाइम जाता है वो अच्छे खासे चल जाते हैं, तो वो होते हैं सर्चेबल कंटेंट। अब जैसे सर्चेबल जो टॉपिक होते हैं वो हमेशा चलते, एवरग्रीन होते हैं। तो इसीलिए इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए भाई स्टार्टिंग के आवर्स जो हैं बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं और उसी में हमें वीडियो पब्लिश करना चाहिए। उसके लिए YouTube एप्लीकेशन, चाहे आप उसे क्रोम ब्राउज़र में खोलें या आप उसे वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन में खोलें, वहाँ पर जो एक फीचर होता है वो ये होता है, मैं आपको अपने फ़ोन की स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। तो जो हमारा होता है वाई टी स्टूडियो का राइट टाइम public करने का। तो क्या होता है, आप जैसे ही अपना वाई टी स्टूडियो ऐप ओपन करेंगे, इसके अंदर जो सबसे नीचे एनालिटिक्स होता है सेंटर में, उसे क्लिक करेंगे। उसे क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ पर ऑडियंस का एक पेज आता है, जैसे ओवरव्यू है जिसमें आपके व्यूज़ दिखाता है, उसके बाद कंटेंट होता है, फिर होता है ऑडियंस। मैं मार्क करके भी दिखा रहा हूँ। तो ऑडियंस को जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ देखिए लिख कर आता है when your viewers are more active. तो ये जो है are on YouTube, when your viewers are on YouTube, मतलब जब बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं। तो इसमें जो मैं मार्क करके दिखा रहा हूँ, जहाँ पर ये सबसे डार्क कलर में आपको ऑडियंस शो कर रही है, साइड में ये टाइम भी आ रहा है सत्रह उनसठ करके, मतलब छः बजे शाम को। तो ये जो टाइम है, जो डार्क कलर है, जहाँ मैं ऐसे गुचुर गुचुर करके ग्रीन कलर में आपको शो कर रहा हूँ, ये जो टाइम है ये हमारा राइट टाइम है public करने का। ये आपको वीक के सातों दिन का इसमें दिखाता है कि मंडे को कितने बजे से कितने बजे तक डार्क टाइम है, ट्यूसडे को कितने बजे से कितने बजे तक है, पूरे सात के सातों दिनों का आपको इसमें दिखाता है किस दिन ऑडियंस ज़्यादा एक्टिव है, कितने बजे से कितने बजे के बीच। तो वो टाइम जो है उसे आप इसमें देख लें, फ़ोन में वाई टी स्टूडियो में उस टाइम को देख लें और अपने video को शेड्यूल करके उस टाइम पर छोड़ दें। तो आप देखेंगे थोड़े समय के बाद आपको पता चलेगा कि आपके व्यूज़ रियलिटी में बहुत ज़्यादा हो जाएंगे पहले के कंपैरिजन में, जब आप किसी भी ऊटपटांग टाइम पे public करते थे। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखें, सही समय पर video को public करें। तो इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो, काम की लगी हो, तो भाई कर देना Like video को, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर देना, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा देना, जिससे मेरा हर आने वाला video आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम।